नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप लोगों का अब और आज से हिंदू मेरेज हैट 1955 हम लोग पढ़ने शिखने जा रहे हैं तो उसी को लेकर के ये फर्स्ट वीडियो है मेरा इसमें हम लोग हिंदू मेरेज हैट 1955 को पढ़ेंगे तो आज के वीडियो में हम लोग इंटोडक्शन देखते हैं हिंदू मेरेज है 1955 का इंटोडक्शन को हम लोग देखते हैं तो यह जो कानून है section 1 में जो बोला गया है यह जो कानून है इसको हम हिंदू मेरेजे जैट 1955 बोलेंगे ठीका है इस कानून को हम Hindu marriage act 1955 हम लोग बोलेंगे और ये कानून पूरे भारत में लागू होगा except the state of Jammu and Kashmir Jammu and Kashmir को छोड़ करके ये पूरे भारत में लागू होगा इसमें एक और भी है ये उन लोगों के उपर भी लागू होगा जिनका domiciled इंडिया में है मतलब ये act उस territory में जहां एक बंदा रह रहा है उस territory में apply नहीं होता है लेकिन उस बंदे का जो domiciled है जो permanent घर है वो उस territory में है जहां पर ये act apply होता है तो अगर ये case है तो वो जो बंदा है उसके उपर भी हिंदू लोग apply होगा अब हम लोग देखते हैं कि ये कानून किन-किन लोगों के उपर लागो होता है जो कि section 2 में बताए गया है तो इस का ये कानून सभी लोगों जिसे कि विराशेवा, लिंगायत जो कि ब्रह्मो समाज को फोलो करते हैं प्रार्थना समाज को फोलो करते हैं आरे समाज को फोलो करते हैं उन सभी लोगों के उपर में ये हिंदू लोग एपलाई होगा इसमें ये जानना है कि विराशेवा या लिंगायत किसको बोलते हैं ये दोस्तों वो लोग होते हैं जो लोग शिव भक्त होते हैं जातर ये लोग करनाटका में पाए जाते हैं तो लोग हाड कोर शिव भक्त होते हैं तो उनको विराशेवा या लिंगायत बोलते हैं ठीक है तो वो लोग भी एक्चुली हिंदू धर्म के अंदर में आएंगे दूसरे वो लोग सभी लोग आएंगे जो लोग जैन धर्म को फोलो करते हैं सिख धर्म को फोलो करते हैं या बुद्धिस धर्म को फोलो करते हैं वो लोग भी हिंदू लोग के अंदर में आएंगे तीसरा वो लोग हैं जो लोग उस टेरिटोरी में रहते हैं जिस territory में ये act apply है ठीक है लेकिन वो लोग ना तो मुस्लिम धरम मानते हैं ना कृष्यन धरम मानते हैं ना पार्शी धरम मानते हैं ना जीव धरम मानते हैं मिला कोई धरम नहीं मानते हैं ठीक है हिंदु धरम भी मान लेज़ें नहीं मानते हैं ठीक है और उस territory में रहते जहां पर हिंदू लोग एपलाई है तो इसमें ये बोला गया है जो लोग बाकी धरम नहीं मानते जो कि मुस्लिम हो गया, क्रिश्यन हो गया, यह हो गया, पार्सी हो गया, जी हो गया वो लोग भी हिंदू लोग के अंदर में आ जाएंगे लेकिन इसमें ये देखने वाली बात ये है, कि अगर उन लोगों का अपना ही कुछ एक धरम है, तो फिर उनके उपर हिंदू लोग एपलाई नहीं होगा मतलब कि माली जे कि मिस्टर ए है, मिस्टर ए एक टेरेटोरी में रहता है, जहां पर हिंदू लोग एपलाई है, मिस्टर ए ना तो मुस्लिम धरम मानता है, ना जीव धरम मानता है, ना पार्सी धरम मानता, ना क्रिशन धरम मानता है, और वो हिंदू धरम भी माली जे नहीं मानता उपको धर्म ही नहीं मानता तो उसके उपर हिंदू लोग एपलाई हो जाएगा लेकिन अगर एक ये community है एक tribe है जिसका खुद का एक कोई धर्म है तब उसके उपर हिंदू लोग एपलाई नहीं होगा ये बहुत जानने वाली बात है अब कुछ और लोग जो की जिसको की हम हिंदू के अंदर में जानेंगे एक बच्चा जिसके माबाप दोनों हिंदू है या जेन हैं सीख हैं बुद्धिस्त हैं बच्चा जायज भी हो सकता है ना जायज भी हो सकता तो वह बच्चा को भी हम लोग हिंदू बोलेंगे दूसरा एक बच्चा पैदा हुआ उसका एक जो पैरेंट है, one of the parents चाहे माँ हो चाहे बाप हो वो या तो हिंदू है, जेन है, सिख है, बुद्धिस्त है और वो ही पैरेंट उस बच्चे का लादन पोशन करता है, बच्चे को बढ़ा करता है अपने धर्म के अनुसार, तो वो बच्चा को भी हम हिंदू बोलेंगे तीसरा, कोई भी इंसान जो कि हिंदू धर्म में अपने आपको कनवर्ट कर लेता है हिंदू हो जेन हो सिख हो बुद्धिस हो अपने आपको अगर उस धर्म में कनवर्ट कर लेता है या re-convert कर लेता है re-convert का मतलब हुआ re-convert का मतलब हुआ मानली जे Mr. A है वो पहले convert हुआ हिंदु में फिर वो दुसरे धर्न में चला गिया फिर हुआ हिंदु धर्में आया तो उसको re-convert बोलते है तो उसको भी हिंदु ही माना जाएगा इसमें एक constitution में जिसको की पताया गया है जिसका की definition दी गई है schedule track की उनके उपर में लेकिन हिंदु law apply नहीं होगा वो तभी apply होगा जब central government अपने official gazette में ये चीज़ को लेकर लिखेगा या बोलेगा notify करेगा तभी apply होगा नहीं तो नहीं ठीक है अच्छा इसमें एक important बात ये है कि धरम के अनुसवर तो हम लोग देख लिए क्या कौन किसको किसको हम लोग हिंदु बोल सकते हैं इसमें यही है जो point number 3 है इसमें यही बात बोली गई है कि जो लोग कोई भी धरम follow नहीं करते और जो हिंदु लोग उस territory में रहते हैं जहां पर कि हिंदु लोग apply है तो उनके ऊपर हिंदु लोग apply होगा यही बात बूली गई है तो यही है दोस्तों हिंदु मेरे चैक 1955 को introduction जिसमें हम लोग ने सीखा कि यह एक्ट कहां apply होता है और किन लोगों को के ऊपर में यह एक्ट एपलाई होता है तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धनेवाद दोस्तों थेंक यू बेरी मच्छ क्या होता है और किन लुके लेए जवीध कुनलाई है, और किन लेखने टहो भीदेछ स्थलने किन लोगड़ से रहिंध कर द 되면 लोगचे क пятने आप लेगछ दीलिए